गुजरात विधानसभा चुनाव में अब कुछ ही दिन बचे हैं, लेकिन इस चुनाव में बड़ा फेरबदल देखने को मिल सकता है। हम ये क्यों कह रहे हैं, अब जरा वो भी समझिए। आपने तमाम खबरें देखी हैं और उसमें भाजपा, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की ही चर्चा है, लेकिन गुजरात में इस बार किसकी सरकार बनेगी यह रहस्य गहरा सकता है। हम आपको बता दें कि भारतीय ट्राइबल पार्टी ने अपने 25 उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतारे हैं। सभी को ट्राइबल क्षेत्रों में उतारा गया है। इन क्षेत्रों में अब तक भाजपा और कांग्रेस के ही उम्मीदवार चुन के आ रहे थे, लेकिन यह पहली बार होगा जब इन दलों के सामने भारतीय ट्राइबल पार्टी यानी कि बीटीपी अपने उम्मीदवार उतारेगी, इनको कड़ी टक्कर देगी। साथ ही भारतीय ट्राइबल पार्टी के मुखिया छोटू भाई वसावा को गुजरात में एक बड़े आदिवासी नेता के रूप में जाना जाता है। तीन दशकों से भी ज्यादा समय से छोटू भाई वसावा आदिवासी समाज के हृदय में अपनी जगह बनाए हुए हैं, क्योंकि छोटू भाई वसावा ने अपने पूरे राजनीतिक जीवन में आदिवासी जनजाति के हक के लिए लड़ाई लड़ी है। आपको बता दें कि एक बड़ा फेरबदल देखने को मिल सकता है यहां पर। यदि छोटू भाई वसावा का करिश्मा इस बार गुजरात में ट्राइबल बेल्ट में चल गया तो भाजपा के लिए सत्ता तक पहुंचने का सफर और कठिन होना तय है। छोटू भाई वसावा का खास से खास बातचीत की हमारे संवाददाता जॉय दुबे ने।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ए वन टीवी और मैं हूं आपके साथ जेडी। अभी तक आपने गुजरात के चुनाव से लेकर जितनी भी खबरें देखी होंगी, इसमें आप कुल मिलाकर तीन पार्टी का नाम आपके सामने आया होगा, आम आदमी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस। लेकिन एक पार्टी ऐसी पार्टी है जिनको अभी तक गुमनाम रखा गया है और कहीं ना कहीं ये 2022 विधानसभा चुनाव में यह पार्टी इस सत्ता को बदलने में बहुत अहम योगदान भी निभा सकती है और इस पार्टी का नाम है भारतीय ट्राइबल पार्टी बीटीपी और इसका संयोजक है छोटू भाई वसावा। लेकिन आखिर क्या कारण रह गया कि अभी तक इस पार्टी को, जो कि 25 सीटों पर इस बार चुनाव लड़ रही है, गुजरात में ट्राइबल के जो जितने भी क्षेत्र है पूरे ट्राइबल एरिया में 25 सीटों पर यह पार्टी चुनाव लड़ रही है और इनके जो सपोर्टर्स हैं उनका गुजरात के चुनाव में 30 ऐसे सीट्स हैं जिन पर पूरा का पूरा बहुमत है, फिर भी इस पार्टी को दबाया गया। इसका नाम ही आज तक नहीं आया, बहुत कम लोग जानते होंगे, लेकिन हमारे चैनल के माध्यम से आप आज आप सबके सामने इस बात को हम ला रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं छोटू भाई वसावा। आइए जानते हैं कि उनकी पूरी चुनावी रणनीति क्या है और बहुत सारी बातें इस चुनाव से जुड़ी हुई। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
गुजरात के चुनाव में इस बार आपकी 25 सीटें 25 उम्मीदवार मैदान में है, लेकिन फिर भी अगर गुजरात की राजनीति में देखा जाए तो सिर्फ तीन पार्टी का ही नाम आ रहा है। आपकी पार्टी का नाम जो कि अहम है, उनका नाम क्यों नहीं आ रहा?
वो इस पार्टी से डरते हैं बीजेपी, कांग्रेस, आप, इसलिए हमारी पार्टी का वो कोई मीडिया में, टीवी में नाम नहीं लेते हैं। वही उन लोगों का टीवी चैनल है, मीडिया है, तो बोल देते हैं कि भाई उसका नाम मत लो, क्योंकि आदिवासी एरिया ऐसा है कि जहाँ सब कुछ पड़ा है, खनन पड़ा है, नदी पानी पड़ा है और जंगल है, वो लूटने के लिए हमारी जो पार्टी है इसको अवॉइड कर रहे हैं, वो नाम नहीं लेते हैं। मगर मैं बता देता हूँ कि एक दिन वो पार्टी गुजरात का जो राजकारण है वो बदल के रख देंगे,
गुजरात की राजनीतिक छवि को बदल देगी। सर, आदिवासी जनजाति या आदिवासी जो लोग हैं, उन लोगों ने इस देश के प्रकृति की जल, जमीन, इन सब की रक्षा में अपने जीवन बिताया। लेकिन आज के देश तारीख में अगर देखा जाए तो देश तरक्की तो जरूर कर रहा है, लेकिन क्या आदिवासियों का भी तरक्की हुआ है? जब इस ओर हम देखते हैं तो ऐसा कुछ दिखता नहीं। आज भी उनके भुखमरी और बदहाली के ही तस्वीरें सामने आती हैं। इस पर क्या कहेंगे सर?
बिल्कुल, हमारी कोई, हमारा कोई आदमी, हमारी कोई सरकार बनती नहीं है। हमारे लोगों को डिवाइड करते हैं ना सब, जो बीजेपी, कांग्रेस, आप पार्टी। जैसे ट्राइबल एरिया में पूरी हमारी सत्ताईस सीटें रिजर्वेशन में है, आदिवासी इस पर आ सकता है अकेला, दूसरा आदमी कोई खड़ा नहीं रह सकता है। तो मैं उसको पूछता हूँ, बीजेपी को, कांग्रेस को, आपको, हमारे जो आदमी खड़े रहते हैं बीटीपी से, तो उसका विरोध आप क्यों करते हैं? आपका आदमी क्यों खड़ा रखते हैं इधर? हमारा जो वोट है वो डिवाइड करके वही लोग राज करना चाहते हैं, इसलिए वो रिजर्वेशन सीट जो है इस पर उसका आदमी खड़ा करके हमको डिवाइड करते हैं। सब पार्टी ऐसी है कि आदिवासियों का विभाजन करो और उसका उसका जो संपदा है, उसका जो हक अधिकार है, नदी है, नाला है, पानी है, जमीन है, उसको लूटो। वो साजिश है उन लोगों
यानी रूल एंड डिवाइड, डिवाइड करिए और शासन
राज करो। हाँ बिल्कुल, डिवाइड करो और राज करो, संपत्ति लूटो, उसको बाहर निकालो, विस्थापित बना दो, ऐसा उनका प्लान है। वो सफल हम होने नहीं देंगे। अभी हमारे लोग भी जागरूक हो गए, हम भी जागरूक हो गए हैं, इसलिए वो पार्टी बनाया है। कहाँ जाने वाले हैं वो लोग? अभी अभी तो हमारा नाम लेने लगे हैं ना। राहुल गांधी जी ने अभी बताया का इस देश के मूल मालिक आदिवासी है, तो बोलने तो लगे हैं ना।
तो ये थे हमारे साथ में छोटू भाई बसावा। आपने सुना, उन्होंने तमाम बातों को बहुत बेबाकी से आपके सामने रखा है, किसी बात को छिपाया नहीं है। लेकिन हकीकत तो ये है, आदिवासी मूल निवासी है इस देश के, कि जनता सोच समझ कर और बहुत यकीन के साथ वोटिंग करेगी। अगले कार्यक्रम के लिए और देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए A1TV.